हेलो दोस्तों, तेरह कंपनियों, थर्टीन कंपनीज के बारे में बात करेंगे जिनका Dividend details बाहर हो चुका है। डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला नाम है डिफेंस में बड़ा नाम है बीईएमएल। डिफेंस के साथ साथ माइनिंग है, कंस्ट्रक्शन है, वहां पर भी उनका काम है। फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसे का डिविडेंड हो रहा है। अब देखिए दोस्तों, ये एक इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अभी final dividend जो है कंपनियों के द्वारा रिकमेंड ही हो रहे हैं। अभी जो रिकॉर्ड डेट है, पेमेंट डेट है, वो अभी तक आई नहीं है मैक्सिमम के केसेस में। तो अभी मैं आपको क्या सिर्फ जो फाइनल जो डिविडेंड का जो डिटेल्स है, जो कि खाली नंबर है, वही मैं आपको बता पाऊंगा दोस्तों, ठीक है। आने वाले टाइम में जैसे जैसे मई महीना, जून महीना, जुलाई महीना आगे बढ़ता जाएगा, हमको record date, payment date, AGM date के बारे में पता चलेगा। तो अभी कितना है, फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसा का final dividend है। अभी बाकी की जो डिटेल्स है आने वाले टाइम में आएगी, ठीक है। अब फरवरी के महीने में जो भी शेयर होल्डर्स थे, एलिजिबल शेयर होल्डर्स, उनको फाइव रुपीज का डिविडेंड मिला था। तो टोटल डिविडेंड पूरा जो फाइनेंशियल ईयर 24 खत्म हुआ है, 20.5 का डिविडेंड हो रहा है। शेयर प्राइस अभी है 3671 का, उसके हिसाब से आप देखेंगे 0.56% की यील्ड है। लास्ट ईयर डिविडेंड कितना था, टेन रुपीज का डिविडेंड बीईएमएल की तरफ। दूसरा नाम है ऑटो सेक्टर में बड़ा नाम आइशर मोटर्स, फिफ्टी वन रुपीज का डिविडेंड हो रहा है। शेयर प्राइस है 4657 का, तो 1.1% की डिविडेंड यील्ड हो रही है। अब जो पेमेंट है एजीएम के बाद होगा और अभी भी जो रिकॉर्ड डेट है, एजीएम डेट है, वो आई नहीं है। ये मैक्सिमम केसेस में देखने को मिला, मिलेगा आपको। ये मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं दोस्तों। अब हिस्टोरिकली जो डेट्स है वो अगस्त के महीने में आइशर के केस में आती है। लास्ट ईयर के साथ कंपेयर करें तो थर्टी सेवन रुपीज का डिविडेंड था, जो कि इस बार बढ़ के फिफ्टी वन रुपीज का हो गया है। थर्ड, तीसरा नाम है दोस्तों यूनियन बैंक। कितना डिविडेंड है, थ्री रुपीज सिक्सटी पैसे का यूनियन बैंक का डिविडेंड हो रहा है। पीएसयू कंपनी है, यहां पर शेयर प्राइस है 140 के आसपास में, 142 जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं, तो ये देख सकते हैं आप 2.5% की यील्ड हो रही है। डेट्स और डिटेल्स जो है बाद में आएंगी। Last year dividend three rupees का था, तो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में यूनियन बैंक में डिविडेंड इंक्रीज हुआ है। टाटा मोटर्स, यहां पर थ्री रुपीज का नॉर्मल डिविडेंड है और थ्री रुपीज का एक स्पेशल डिविडेंड है, तो टोटल कितना डिविडेंड हो रहा है, सिक्स रुपीज का डिविडेंड हो रहा है। अगर आपके पास टाटा मोटर्स डीवीआर जो एक क्लास के जो शेयर हैं वो है, तो आपका डिविडेंड हो जाएगा सिक्स रुपीज ट्वेंटी पैसा, मतलब थ्री रुपीज टेन और थ्री रुपीज टेन करके स्पेशल डिविडेंड वहां भी आ रहा है। थोड़ा ज्यादा यहां पर जो है डिविडेंड देखने को हमको मिल रहा है। अब लास्ट ईयर कैसा डिविडेंड था टाटा मोटर्स के केस में, टू रुपीज टेन पैसा, तो उसके कंपेरिजन में इस बार डिविडेंड भी ज्यादा है, स्पेशल डिविडेंड आया है, तो ओवरऑल डिविडेंड भी इंक्रीज हुआ है। अभी शेयर प्राइस, ये जब मैं वीडियो बना रहा हूं 708 है, आप जब वीडियो देख रहे हो तो शायद इससे डिफरेंट हो सकता है दोस्तों। तो डिविडेंड यील्ड 0.84 है। नेक्स्ट और नौ नाम आने वाले हैं दोस्तों। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट सूचना, आप हमारा जो Telegram ग्रुप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। 4400 से बड़ी की कम्युनिटी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक को दिया हुआ है। यहां पर passive income, personal finance, business analysis, mutual fund, उनके लेटेस्ट पोर्टफोलियो, सबके बारे में डिटेल्स आती रहती है दोस्तों।
नेक्स्ट है बैंक ऑफ इंडिया, पांचवा नाम है, टू रुपीज एटी पैसा का डिविडेंड हो रहा है। शेयर प्राइस है 138 का, जब ये मैं वीडियो बना रहा हूं टू परसेंट की यील्ड हो रही है। लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो डिविडेंड टू रुपीज का था, तो इंक्रीज यहां पर देखने को मिल रहा है। अगला नाम है फार्मा में मेजर, निफ्टी में एक बड़ा नाम सिप्ला, थर्टीन रुपीज का डिविडेंड हो रहा है। सिप्ला के केस में हमको रिकॉर्ड डेट देखने को मिली है, अगस्त टू रिकॉर्ड डेट है, ठीक है। शेयर प्राइस कितना है 1340, जब मैं वीडियो बना रहा हूं अप्रॉक्स वन परसेंट की डिविडेंड यील्ड हो रही है। लास्ट ईयर आप देखेंगे जो डिविडेंड था एट रुपीज फिफ्टी पैसे का था, तो डिविडेंड जो है सिप्ला के केस में हमको इंक्रीज होता हुआ नजर में आ रहा है दोस्तों। अगला नाम है जीई शिपिंग। जीई शिपिंग बहुत कम कंपनियां हैं ऐसा जो हर क्वार्टर में डिविडेंड देते हैं, तो उनके द्वारा हर क्वार्टर में डिविडेंड आता है। इस बार कितना डिविडेंड आ रहा है, टेन रुपीज एटी पैसा का final dividend आ रहा है और ट्वेंटी एट पॉइंट एट का जो है डिविडेंड हो रहा है। एक यहाँ पर स्पेशल डिविडेंड भी आया था जिसकी वजह से जो डिविडेंड है थर्टी सिक्स पॉइंट थ्री का हो गया है। तो जो डिविडेंड यील्ड है नाइन नाइनटी टू के जो शेयर प्राइस है उसके हिसाब से थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट की हो रही है। अगला नाम है पॉलीकैब, थर्टी रुपीज का डिविडेंड आ रहा है। शेयर प्राइस सिक्स थाउजेंड वन एटी के आसपास में, तो जो यील्ड है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट की हो रही है। लास्ट ईयर पॉलीकैब की तरफ से ट्वेंटी रुपीज का डिविडेंड आया था। अगला नाम है महानगर गैस, उनके द्वारा हम देखते हैं साल में दो बार डिविडेंड आता है। इससे पहले इंटरिम डिविडेंड ट्वेल्व रुपीज का आया था, लेकिन final dividend पर फोकस करते हैं, कितना आ रहा है, एटीन रुपीज का final dividend आ रहा है दोस्तों। तो एटीन रुपीज का डिविडेंड ये तो आएगा अगेन जुलाई अगस्त सितंबर में इसकी जो रिकॉर्ड डेट है, पेमेंट डेट है वो आएगी, ठीक है। तो एटीन रुपीज का डिविडेंड, इंटरिम डिविडेंड अभी कुछ महीनों पहले ही आया था ट्वेल्व रुपीज का, तो टोटल कितना थर्टी रुपीज का डिविडेंड हो रहा है। जब ये वीडियो बना रहा हूं तो थर्टीन हंड्रेड सिक्स का शेयर प्राइस है, तो जो डिविडेंड यील्ड है टू पॉइंट थ्री परसेंट की हो रही है महानगर गैस में। लास्ट ईयर जो डिविडेंड था वो ट्वेंटी सिक्स रुपीज का था, तो उसके कंपैरिजन में डिविडेंड इंक्रीज हुआ है दोस्तों। अगला नाम है एसबीआई, थर्टीन पॉइंट सेवन का final dividend हो रहा है। मई 22 रिकॉर्ड डेट है, यहां पर रिकॉर्ड डेट आ चुकी है दोस्तों, मई 22 स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में रिकॉर्ड डेट है। फिर जो डिविडेंड यील्ड है वो हो रही है 1.67%, कितना 816 के शेयर प्राइस में। अगर आप देखेंगे लास्ट ईयर जो डिविडेंड था वो 11.3 का डिविडेंड था, तो एसबीआई ने इस बार रिकॉर्ड प्रॉफिट भी किया है, कुछ 60,000 करोड़ से ऊपर का प्रॉफिट किया है और डिविडेंड भी हमको इंक्रीज बढ़ता हुआ नजर में आ रहा है दोस्तों। अगला नाम कैम्स, कैम्स भी बहुत इंटरेस्टिंग है दोस्तों, उनके द्वारा भी हर क्वार्टर में डिविडेंड आता है। तो अभी जो final dividend है कितना आ रहा है, 16.5 का final dividend आ रहा है। अब इंटरिम डिविडेंड आ चुके हैं, हर क्वार्टर में आए हैं, तो वो डिविडेंड कितना थर्टी रुपीज के आ चुके हैं। आप ऐड कर लें अगर 16.5 को, तो टोटल पूरा साल का डिविडेंड कितना हो जा रहा है, 46.5 का ये डिविडेंड हो जा रहा है। तो इसका मतलब क्या है, जो डिविडेंड यील्ड है 1.4 परसेंट की हो रही है, शेयर 3220 का ये शेयर प्राइस हो रहा है। तो कैम्प्स की तरफ से एक रेगुलर डिविडेंड हमको देखने को मिल रहा है। गुजरात गैस, यहां पर गुजरात गवर्नमेंट ने लास्ट ईयर पॉलिसी चेंज की थी, जहां पर जो गुजरात बेस्ड कंपनीज है उनको कहा था कि आपके प्रॉफिट का 30 परसेंट तो आपको डिविडेंड जो है पे आउट करना ही है। तो इसीलिए आप देखेंगे 2018, 19, 20 उस समय में गुजरात गैस या जीएसपीएल में बहुत डिविडेंड नहीं होता था। इस बार डिविडेंड है, देखिए जैसे 5.66 का डिविडेंड है, शेयर प्राइस 530 का है, 1.06 परसेंट की यील्ड है। लास्ट ईयर डिविडेंड ज्यादा था, 6.65 का डिविडेंड था, तो इस बार डिविडेंड एक्चुअली में कम हुआ है गुजरात गैस के साइड में। नेक्स्ट और आखिरी नाम है Godrej consumer, interim dividend ten rupees का हो रहा है। इससे पहले फाइव रुपीज का इंटरिम डिविडेंड आया था, तो टोटल फिफ्टीन रुपीज का डिविडेंड हो रहा है। पेमेंट जो है जून फाइव तक हो जाएगा और मई फोर्टीन ही इनका जो एक्स डेट है वही है दोस्तों। 1.1 परसेंट की इनका जो डिविडेंड यील्ड है हमको गोदरेज कंज्यूमर के केस में देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो थर्टीन नाम हमने यहाँ पर डिस्कस किए, और भी बहुत सारे नाम आने वाले हैं इस सीरीज में, बहुत सारे नाम हमने डिस्कस ऑलरेडी हम कर चुके हैं। सब्सक्राइब करके रखिएगा अर्ली फाइनेंशियल AZadi, हमारे मजबूत Telegram ग्रुप को भी मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू जरूर मिलेगी। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।